हेलो फ्रेंड्स, यूके निटिंग में आपका स्वागत है, आज मैं आपके साथ बहुती सुन्दर, बहुती आसान सिंगल कलर का पैटन सियर करने जारी हूँ, इस पैटन को आप औल प्रोजक्ट में अपलाई कर सकते हैं, लेडी स्वेटर, जेंड स्वेटर, बेबी डाल लेने हैं, फिर उसके बाद हमने कोई सा भी बॉर्डर बनाके कंप्लेट कर लेना है, और फ्रंट साइट से हमारा ये पैटन बनना स्टार्ड होगा, अब हम अपना पैटन बनाना स्टार्ड करते हैं, फर्स्ट्रों में देखे, पहला फंदा उतार लेंगे, और देख दो, तीन, चार, पांच, देखे, पांच फंदे सीधे बुन दिए, पांच फंदे सीधे बुनने के बाद देखे, धागा अपनी साइट करेंगे, जाली डालने के लिए, और देखे, दो फंदे एक साथ बुनेंगे, तो देखे, जो पहला फंदा है, इसको ऐसे पलटा ले ये दो का एक किया, ये देखे, अब हमने नेश्ट साथ खंदे सीधे बुन लेने, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, और साथ, साथ खंदे सीधे, साथ खंदे सीधे बुनने के बाद देखे, नेश्ट हम दो खंदे, एक साथ बुनेंगे, तो देखे, दो का एक कर लेंगे, यह दो का एक किया धागा अपनी साइड करेंगे जाली डालने के लिए और यह देखिए यह हमारा यह 6 फंदे छोड़ने के बाद देखिए यहाँ पर यह 11 फंदों में पैटन आ गया अब देखिए नेश्ट हमने यहाँ पर नेश्ट फंदे सीधे बुन लेने तो देखिए एक दो तीन चार पांच छे शाट आठ नो दस और ग्यार यह 11 फंदे हमारे सीधे आ जाएंगे अब देखिए यहाँ पर फर्स्ट रो में हमारे प्रोजक्ट के हिसाब से हमारे जितने फंदे होंगे हमने नेश्ट यही प्रोजिस रिपीट करना है शुरू में हम 6 फंदे सीधे बुन लेंगे उसके बाद हम 11 फंदों में पैटन डालेंगे फिर हम 11 फंदे सीधे बुनेंगे फिर 11 फंदों में पैटन डालेंगे और जो लास्ट में होगा लास्ट में हमारे ऐसे ही 6 फंदे सीधे आ जाएंगे अब देखें यहां पर लास्ट का फंदा सीधा भून लेंगे इस तरीके से हम फ्रंट साइड से अपनी फर्स्ट रो कंफ्लेट कर लेंगे अब देखें बैक साइड से से किंड रो अब से किंड रो में देखें पहला फंदा उता लेंगे और back side से हमने second row को उल्टा बुनते हुए complete कर लेना है यह देखे इस तरीके से उल्टा बुनते हुए हम back side से second row complete करेंगे और back side से पूरे pattern में यही process repeat होगा यह देखे जो जाली से बने फंदे हैं इनको भी हमने ऐसे उल्टा बुन लेना है यह देखे यह back side से हमारी second row complete हो गई अब देखे फ्रंट side से third row अब third row में देखे पहला फंदा उतार लेंगे आप बुन के भी उतार सकते हैं अब देखे नेस्ट हमने चार फंदे सीधे बुनने हैं एक दो तीन और चार यह चार फंदे सीधे अब देखे जो नेस्ट फंदा है इसमें हमारा pattern आएगा तो देखे इस सलाई वाला फंदा छोड़के ऐसे chain में आएंगे जो second number का फंदा है इसमें ऐसे सलाई डालेंगे और एक फंदे से हम यहाँ पर पांच फंदे बनाएंगे तो देखे एक धागा अपनी side दो फिर ऐसे बुन के तीन फिर दागा अपनी side 4 फिर देखे उसी होल में प्लाई डालेंगे और बुन के ये पांच वी नमबर का फंदा बन जाएगा यह देखे यह पांच वे नमबर का फंदा बन गया अब देखे जो नेस्ट फंदा है इसको ऐसे ही जो सलाई में फंदा है इसको ऐसे ही उतार लेंगे फिर देखे यहां पर ऐसे सलाई पलटेंगे यह देखे अब देखे जो यह पहला फंदा है इसको ऐसे ही उतारेंगे फिर फिर हमें ऐसे सलाई पल्टा लेंगे अब देखे एक दो तीन चार और पांच ये पांच फंदे हमने राइट नीड़े में उतार दिये अब देखे जो छेटवा नमबर का फंदा है इसको ऐसे बुन के उतार लेंगे अब देखे ये फंदा हमने बुन के उतारा अब देखे जो ये पांच फंदे हमने बिना बुने उतारे हैं ये देखे चटवे नमबर के फंदे के उपर से उतार के इनको सिलीप करेंगे एक हो गया दो तीन चार और पांच ये देखे ये हमारा यहां पर पबन के तयार हो गय फिर देखिए नेस्ट फंदा सीधा बुनेंगे ये नेस्ट फंदा हमने सीधा बुन दिया फिर धाग अपनी साइट करेंगे जाली डालने के लिए और दो फंदे एक साथ बुनेंगे देखिए पहला फंदा ऐसे पल्टा लेंगे और दो का एक कर लेंगे ये दो का एक किया आप देखिए, नेस्ट फंदे, एक, दो, तीन, चार, और पांच, यह पांच फंदे सीधे बुने, पांच फंदे सीधे बुनने के बाद देखिए, नेस्ट आपने दो फंदे, एक साथ बुनने हैं, तो सीधी साइड से एंसी सलाई डालेंगे, और दो का एक कर लेंगे, यह धाग अपनी साइड जाली डालने के लिए, और नेश्ट फंदा सीधा बुनेंगे, और देखे जो नेश्ट फंदा आता है, जो हमारे ये 11 फंदे हैं, अजर फंदे में से देखे जो पहले नंबर का फंदा है, इसमें हमारा पप बनेगा, तो देखे सलाई वाला फंदा तीन दागा अपनी साइड चार फिर इस फंदे को बुनेंगे पांच फंदे हो गए फिर देखे जो लैप नेडिल में फंदा है इसको ऐसे उतार लेंगे फिर यहां पर हमें ऐसे सलाई पलटाएंगे अब देखे इन फंदों को हम बैक साइड की तरब से बुनेंगे तो दूसरे नमबर का फंदा भी हम ऐसे बिन बुने उतार लेंगे अब चार फंदे बुनके उतारेंगे एक दो तीन और चार फिर हम यहां पर सलाई पलटा लेंगे अब इन पांच फंदों को ऐसे राइट निडिल में उतार लेंगे यह देखे पांच फंदे राइट निडि कि लेंगे यह देखें दो फंदे उतार दिए यह तीन चार और पांच यह देखें आप देखें नेस्ट एक दो तीन चार पांच छे शाट आठ और नो इदेखें सेंटर में हमारे नो फंदे ही सीधी आगे अब देखे जो लास्ट वाला फंदा है 11 फंदों में से जो लास्ट का फंदा इसपे भी हमारा गवा के चुछ सप्वर थिर हमार पांच, ऐसे, फिर सलाई वाला फंदा ऐसे उता लेंगे, फिर यहां पर देखे, ऐसे सलाईों को पल्टा लेंगे, फिर दो फंदे ऐसे बिना बुने, उता लेंगे, चार फंदे उल्टे बुनेंगे, एक, दो, तीन, और चार, फिर देखे, यहां पर ऐसे सलाई पल्टा ले पांच फंदों को ऐसे उतार लेंगे बिना भुने राइट नीडिल में ये दिखे फिर लास्ट का फंदा जो चटवे नंबर का फंदा है इसको भुन के उतारेंगे और पांच फंदे इसके उपर से उतार के सिलीब कर लेंगे दो तीन चार और पांच फिर लास्ट का फंदा सीधा बुन लेंगे ये फ्रंट साइड से हमारी थर्ड रो कमप्लेट हो गई अब देखे बैक साइड से फोर्थ रो फोर्थ रो में देखे पहला फंदा उतारेंगे और बैक साइड से हमने फोर्थ रो को सेकिंड रो की तरह उल्टा बुनते हुए कमप्लेट कर लेना है अब देखिए फ्रंट साइड से फिप्तरों न देखिए 6 पंदे सीधे बुन लेंगे एक दो तीन चार पांच और छे ये इस्टार्डिन के 6 पंदे आगे अब देखिए ने स्ट हमारे 11 पंदे पैटर्न के आ जाते हैं तो 11 पंदों में से देखिए एक, दो, दो फंदे सीधे, फिर यहां पर देखे, धागा अपनी साइड करेंगे, जाली डालने के लिए, और देखे, जो नेश्ट फंदे है, इसको ऐसे पलटा लेंगे, फिर यहां पर दो का एक कर लेंगे, यह दो का एक किया, यह देखे, फिर नेश्ट देखे, एक, दो, तीन, तीन फंदे सीधे आगे, फिर देखें, नेस्ट हमने दो फंदे एक साथ बुनने हैं, और दो का एक का लेना, फिर धागा अपने साइड जाली डालने के लिए, नेस्ट हम दो फंदे सीधे बुनेंगे, एक और दो, तो देखें, यह ग्यारा फंदों में यहाँ पे पै पांच, छे, साथ, आट, नो, दस, और ग्यारा, ग्यारा फंदे आगे हमारे सीधे और लास्ट का फंदा सीधा, तो देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी फिप्त रो कंप्लीट हो गई, अब देखिए बैक साइड से 6 रो, अब 6 रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, और बैक साइड से 6 रो को हमने सेकिंड रो की तरह उल्टा बुनते हुए, कंप्लीट कर लेना है, अब देखिए फ्रंट साइड से 7 रो, अब 7 रो में देखिए 6 फंदे सीधे बुन लेंगे, एक, दो, तीन, चार, पांच, और 6, ये 6 फंदे सीधे आगए इस टार्टिंग वाले, अब इसके बाद देखिए नेश्ट 11 फंदों में पैटन आएगा, तो देखिए 11 फंदों में से देखिए 3 फंदे सीधे, एक, दो, तीन, फिर धागा अपनी साइड जाली डाल निकले, और देखिए नेश्ट फंदा ऐसे पलटा लेंगे, फिर 2 का एक करेंगे, फि देखिए फ्रेंट साइड की तरब से यह से सलाइड डालेंगे, और 2 का एक करेंगे, फिर धागा अपनी साइड जाली डालने के लिए, और 3 फंदे सीधे, यह 3 फंदे सीधे आगए, तो देखिए 11 फंदों में हमारा पैटन आ गया, फिर देखिए नेश्ट हमारे 11 फंदे आ जाते हैं, तो इनको हम सीधा बुन लेंगे, यह फ्रंट साइड से हमारी 7 फंदों कंप्लेट हो गई, अब देखिए बैक साइड से 8 फंदों में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, और बैक साइड से 8 फंदों की तरब उल्टा बुनते हुए कंप्लेट कर लेना है, अ आप देखिए फ्रंट साइड से 9 रों, अब 9 रों में देखिए 5 फंदे सीधे, 1, 2, 3, 4, 5, यह 5 फंदे सीधे आ गए, देखिए एक तो जो एक्स्ट्रा फंदे है, 1, 2, 3, 4, 5 पांच फंदे सीधे बुनने के बाद देखिए अब देखिए जो नेस्ट फंदा है छेटवे नंबर का इसमें हमारा पैटन आएगा तो देखिए सलाई वाला फंदा चोड़के ऐसे चेन में आएंगे और सेकिंड नंबर के फंदे में सलाई डालेंगे और इस फंदे में हमे पांच फंदे बना लेने, तो एक, दो, तीन, चार, और पांच, यह पांच फंदे बना दिये, और नेश्ट फंदा ऐसे ही बिना बुने उतार लेंगे, जो सलाई में, सलाई ऐसे पलटा लेंगे, अब देखें, बैक साइट की तरब से दो फंदे ऐसे उतार लेंगे, बिना वुने राइट नीडिल में ये दो फंदे उतार देए अब नेस्ट हमने चार फंदे भुन के उतारने हैं ये देखी एक हो गया दो-ती और छार फिर एशे सलाई पलटा लेंगे अब देखी है भाइट नीडिल में ऐसे ही विना भुने उतार लेंगे और देखिए जो छेटवे नमबर का फंद है इसको बुन के उतारेंगे अब देखिए जो छेटवे नमबर का फंद हमने बुन के उतारा इसके उपर से हमने ऐसे फंदे सिलीब कर लेने इन पांच ओफंदों को सिलीब करेंगे दो होगे तीन चार और पांच ये देखे फिर देखे नेश्ड चार फंदे सीधे बुन लेंगे एक दो तीन चार फंदे सीधे धागा अपने साइड जाली डालने के लिए आप देखे जो पहला फंदा है इसको हमने ऐसे ही बिना बुने एंसे पल्टा के एंसे बिना भुने राइट निड़िल में उतार लेना है आप देखे नेस्ट्रम दो फंड़े, एक साथ बुनेंगे तो एंसे सीधी साइड से देखे एंसे सलाई डालेंगे और देखे इन दो फंडों का एक कलिंगे दो का एक किया अब देखे जो फंदा हमने बिना बुने उतारा है इसको ऐसे लेप नीट की साइता से इन फंदों के उपर से देखे जो दो का एक किया है इसके उपर से उतार के सिलिप कर देंगे ए देखे फिर धागा अपनी साइट करेंगे जारी डालने के लिए और देखे नेस्ट हमने 4 फंदे सीधे बुन लेने 1, 2, 3, 4 यह 4 फंदे सीधे आ गए अब देखें नेस्ट हमारे 11 फंदे आ जाते हैं इन में से देखें जो पहला फंद है इसमें हमारा पैटर्न आएगा तो सलाई वाला फंदा छोड़के सेकिंड वाले फंदे में सलाई डालेंगे और 1 फंदे से 5 फंदे बना लें फिर देखें नेस्ट सेंटर में 9 फंदे सीधे आ गए अब देखें जो लास्ट वाला फंदा है 11 फंदों में से इसमें भी पैटर्न आएगा यह देखें फ्रन्ट साइट से हमारी 9 फंदों कमप्लीट हो गई अब देखें बैक साइट से 10 फंदों में देखें पहला फंदा उतरेगा और बैक साइट से हमने 10 फंदों को 2 फंदों के तरह उल्टा बुनते हुए कमप्लीट कर लेना है देखें फ्रन्ट साइट से 11 फंदों अब 11 फंदों में देखें 6 फंदे सीधे बुनेंगे 6 फंदे हमने सीधे बुन दिये छे फंदे सीधे बुनने के बाद देखें, नेश्ट ग्यारा फंदों में हमारा पैटन आएगा, तो देखें, एक, दो, तीन, चार, और पांच, पांच फंदे सीधे बुने, पांच फंदे सीधे बुनने के बाद देखें, धागा पीछे ही रहेगा, और जो नेश्ट फंद छोड़ के ऐसे chain में आएंगे और chicken number के फंदे में slide डालेंगे और यहा पर एक फंदे से हम पांच फंदे बनाएंगे 1, 2, 3, 4, 5, यह देख, एक फंदे से हमने 5 फंदे बनाए अब शराइग वाला फंदा भी ऐसे ुतार लेंगे यहाँ पर देखे स्लाई प़लटा लेंगрий दुफंद हमने ऐसे ही बिनबुने उतार लेंगेatives स्फिर चार फंदे बुन के उतारेंगagna זה दो यह तीन और चार कर थे राशी में उतार देखे नेश्ट हमने पांच फंदे ऐसे बिन बुने उतार लेने यह देखे यह पांच फंदे हमने बिन बुने उतारे अब देखे जो छेटवे नंबर का फंद है इसको बुन के उतारेंगे और इन पांच फंदों को देखे छेटवे नंबर के फंदे के उपर से उतार के स् एक, दो, तीन, चार और पांच, पांच फंदे सीधे आ गए, तो देखिए ये 11 फंदों में हमारा पैटर्न आ गया, फिर देखिए नेस्ट ग्यारा फंदे सीधे बुनेंगे, तो देखिए फ्रंट साइड से हमारी 11 फंदों कंप्लेट हो गई, अब देखिए बैक साइड से 12 फंदों में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, और बैक साइड से हमने 12 फंदों को उल्टा बुनते भे कंप्लेट कर लेना है, अब देखिए फ्रंट साइड से 13 फंदों में जाली डालने के लिए नैस्ट भंदा ऐसे पर डालेंगे फिर देखें दो का एक कर लेंगे इस दो का एक किया अब देखें एक दो तीन चार पांच छे और साथ साथ भंदे सीधे बुनेंगे साथ भंदे सीधे बुने के बाद देखें ऐसे सीधी साइट से सलाई डालेंगे दो का एक कर लेंगे फिर यहाँ पर एक जाली डालेंगे और नेस्ट ग्यारा भंदे सीधे बुनेंगे तो देखें फ्रेंट साइट से हमारी थर्टिन डो कमप्लेट हो गई अब देखें बैक साइट से फोर्टिन डो फोर्टिन डो को हमने बैक साइट से से किन डो की तरह उल्टा बुनते हुए कमप्लेट कर लेना है अब देखें फ्रेंट साइट से फिप्टिन डो फिप्टिन डो में देखिए पांच फंदे सीधे बुनेंगे एक, दो, तीन, चार, और पांच ये पांच फंदे सीधे बुनें अब देखिए जो छेटवे नंबर का फंदा है इसमें हमारा पैटर्न आएगा तो सलाई वाला फंदा छोड़के ऐसे चेन में आएगे सेकिन नंबर के फंदे में ऐसे सलाई डालेंगे और इससे पांच फंदे बनागे अब देखिए नेश्ट फंदा सीधा आजाएगा फिर यहां पर एक जाली डालेंगे फिर इस फंदे को एंसे पलटा लेंगे और दो का एक कल लेंगे दो का एक किया फिर नेश्ट हमने पांच फंदे सीधे बुन लेने हैं एक, दो, तीन, चार, और पांच जाली डालने के लिए एक फंदा सीधा अब देखिए नेश्ट हमारे ग्यारा फंदे आजाती है इन में से देखिए जो पहली नमबर का फंदा है इसमें हमारा पैटर्न आए फिर नेश्ट देखिए नो नो फंदे सीधे नेश्ट फंदे में पैटर्न आएगा सेकिंड नमबर के फंदे में ऐसे सलाई डालेंगे और एक फंदे से पाँच फंदे बना लेंगे और यहां पे एक पैटर्न बना के कंप्लेट कर लेंगे यह देखिए यह फ्रंट साइड से हमारी 15 डो कंप्लेट हो गई अब देखिए बैक साइड से 16 डो आप 16 डो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे और बैक साइड से 16 डो को हमने सेकिंड डो की तरह उल्टा बुनते हुए कंप्लेट कर लेना है देखे फ्रंट साइड से 17 लो अब 17 लो में देखे 6 फंदे सीधे बुनेंगे एक दो दो फंदे सीधे धागा अपने साइड जाली डारने के लिए फिर देखे नेस्ट फंदा ऐसे पल्टाएंगे और दो का एक कर लेंगे फिर देखे एक दो और तीन तीन फंदे सीधे फिर देखे नेश्ट हमने दो फंदे एक साथ बुनने हैं दो का एक कर लेना है फिर धागा अपनी साइड करेंगे और दो फंदे सीधे बुननेंगे तो ये ग्यारा फंदों में पैटर्न आ गया हमारा फिर देखे नेश्ट हमारे ग्यारा फंदे आ जाते हैं तो इनको हम सीधा बुन लेंगे यह देखे यह फ्रन्ट साइड से हमारी 17 रो कमप्लीट हो गई अब देखे बैक साइड से 18 रो अब 18 रो को देखे पहला फंदा उतारेंगे और बैक साइड से हमने 18 रो को उल्टा बुनते हुए कमप्लीट कर लेना है अब देखे फ्रन्ट साइड से 19 रो अब 19 रो में देखे यह 6 फंदे सीधे आगे अब नेश्ट देखे 11 फंदों में पैटरन आएगा तो देखे तीन फंदे सीधे बुनेंगे एक, दो, तीन, तीन फंदे सीधे धागा अपनी साइड जाली डालने के लिए फिर देखे नेश्ट फंदा इसे पल्टा लेंगे फिर दो का एक कर लेंगे ये दो का एक किया फिर देखे एक फंदा सीधा बुनेंगे एक फंदा सीधा बुना फिर देखे नेस्ट हमने दो फंदे एक साथ बुनने हैं दो का एक करेंगे फिर देखे दागा अपने साइड जारी डालने के लिए और तीन फंदे सीधे यह देखें, नेस्ट हमने तीन फंदे सीधे बुन दिए, अब फिर देखें, नेस्ट हमारे ग्यारा फंदे आ जाते हैं, तो इनको हम सीधा बुन लेंगे यह देखें, फ्रन्ट साइड से हमारी 19 रोग कंप्लेट हो गई, अब देखें, बैक साइड से 20 रोग, अब 20 रोग में देखें, पहला फंदा उतारेंगे, और बैक साइड से 20 रोग को हमने उल्टा बुनते हैं, कंप्लेट कर लेना है आप देखें, फ्रन्ट साइड से 21 रोग, 21 रोग में देखें, पांच फंदे सीधे बुनेंगे एक, दो, तीन, चार और पांच, अब नेश्ट फंदे में हमारा पैटरन आएगा, पप बनेगा आप देखें, नेश्ट, एक, दो, तीन, चार फंदे सीधे, धाग अपने साइड जाली डालने के लिए अब जो नेश्ट फंदे है, इसको एंसी उतार लेंगे, अब नेश्ट दो फंदे एक साथ बुन लेंगे, दो का एक करेंगे फिर देखें, जो फंदा हमने बिना बुने उतारा, इस फंदे के उपर से उतार के इसको सिलीप करेंगे फिर धागा अपने side जाली डालने के लिए एक, दो, तीन, चार, चार फंदे सीधे, अब देखें चार फंदे सीधे बुलने के बाद देखें नेस्ट हमारे 11 फंदे आते हैं इन में सीधे के पहले फंदे में pattern बनेगा, अब देखें नेस्ट फंदे सीधे आ जाएंगे, यह देखें फ्रंट साइड से हमारी 21 रो कमप्लेट हो गई अब देखें बैक साइड से 22 रो 22 रो में देखें पहला फंदा उतारेंगे और बैक साइड से हमने 22 रो को उल्टा भुनते हुए कमप्लेट कर लेना है अब देखें फ्रंट साइड से 23 रो 23 रो में देखें 6 फंदे सीधे बुरेंगे 6 फंदे सीधे नेश्ट हमारा 11 फंदों में पैटर्न आएगा तो देखें एक दो तीन चार पांच फंदे सीधे अब देखें जो सेंटर का फंदा है इसमें पप बनेगा तो देखें जो सलाई पर फंदा है इसको छोड़के उसरे चैन में आएएगा और सेक्ट नमबर के फंदे में ऐसे शलाई डालेंगे और एक फंदे से पांच फंदे और फिर अपना पब बना के कंप्लेट करेंगे, फिर नेश्ट देखिए हमने 5 बंदे सीधे बुन लेने हैं, 5 बंदे सीधे, तो देखिए यह हमारे 11 बंदों में पैटर्न आ गया, अब देखिए नेश्ट देखिए जो 11 बंदे आएंगे, इनको हम सीधा बुनेंगे, देखिए फ्रांट साइड से हमारी 23 रो कंप्लेट हो गई, अब देखिए बैक साइड से 24 रो, अब 24 रो में देखिए पहला पंदा उतारेंगे, और बैक साइड से हमने 24 रो को उल्टा बुनते हुए कंप्लेट कर लेना है, अब देखिए फ्रांट साइड से 25 रो, अब 25 रो में देखिए पांच फंदे सीधे बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार, और पांच, पांच फंदे सीधे बुनें, पांच फंदे सीधे बुनने के बाद देखिए नेस्ट फंदे में हमारा पैटरन आ जाएगा, तो पहला फंदा छोड़के यहां से सेकिंड नमबर के फंदे में आएंगे और यहां पर हम पैटन डालेंगे यह देखे यहां पर यह हमारा पप बनके तयार हो गया अब देखे नेश्ट यहां पर हमारा 11 फंदों में पैटन आएगा तो देखे एक दो तीन चार चार पंदे सीधे बुने आज वे नमबर का फंद आएगा इसमें पैटन डालेंगे अब हमारा इप बनके तयार हो चुका है अब देखे नेश्ट हमने सेंटर का फंदा सीधे बुन लेना है यह देखे अब सेंटर का फंदा सीधे बुनेंगे इसके बार जो नेश्ट बन आएगा इस पर पैटन डालेंगे तो देखे यहां पर एक बना के कंप्लेट कर लेंगे पर हमारा इक बनके कंप्लेट हो चुका है अब देखे नेश्ट बन दे 1 2 3 4 4 भंदे सीधे बुनेंगे 4 भंदे सीधे बुनने के बाद जो nest बन्द आएगा इस पे पैंटर डा रेंगे यहाँ पे हमने एक पब बना के complete कर लेना है यह देखिए यहाँ पे हमारा एक पब बन के complete त्यार हो चुका है आप देखे नेस्ट नो फंदे सीधे बुनें दस्वे नंबर के फंदे पर पैटर्न आएगा यह देखे यह फ्रांट साइड से हमारी 25 प्रो कम्प्लीट हो गई अब बैक साइड से देखे 26 प्रों 26 प्रों को हमने सेकिन प्रों के तरह उल्टा बुनते हुए कम्प्लीट कर लेना है अब देखे फ्रांट साइड से 27 प्रों अब 27 प्रों में देखे 6 पंदे सीधे बुनेंगा अब देखे नेस्ट 11 पंदों में पैटर्न आएगा तो दीखे एक दो तीन चार पांच यह पांच पंदे सीधे बुनेंगे 11 पंदों में से हमने 5 पंदे सीधे बुने अब देखे जो सेंटर का पंदा है इसमें पैटर्न आएगा तो देखे एंसे चेन में आएगे सेकिन नमबर के पंदे में सलाइड डालेंगे और यहां पर एक पप बना देखे यहां पर हमारा एक पप बनके कम्प्लीट हो चुक रहे है अब देखे नेश्ट 1,2,3,4,5 यह 5 पंदे सीधे आ गये तो देखे यह हमारे 11 पंदों में पैटर्न आ गया 11 पंदों में पैटर्न डालने के बाद देखे नेश्ट जो 11 पंदे आ जाते हैं इनको सीधा बुनेंगे यह देखे फ्रंट साइट से हमारी 27 रो कम्प्लेट हो गई अब देखे बैक साइट से 28 रो अब 28 रो में देखे पहला पंदा उतारेंगे और बैक साइट से हमने 28 रो को उल्टा बुनते हुए कम्प्लेट कर लेना है यह देखे बैक साइट से हमारी 28 रो कम्प्लेट हो गई 28 रो को हमने उल्टा बुनते हुए कम्प्लेट किया अब देखे फ्रंट साइट से 29 रो अब 29 रो में हमारा पैटन रिपीट होगा 29 रो को हमने फर्स्ट रो की तरह बुनते हुए कम्प्लेट करना है तो यहाँ पर देखे रिपीट रो देखे 6 फंदे सीधे बुनेंगे एक हो गया दो तीन चार पांच और 6 यह 6 फंदे सीधे आ गए 6 फंदे सीधे आने के बाद देखे नेश्ट 11 फंदों में पैटन आए तो देखे धागा अपनी साइट करेंगे जाली डालने के लिए पहला फंदा पल्टा लेंगे अब देखे दो का एक कर लेंगे यह दो का एक किया यह देखे फिर नेश्ट अपने साथ फंदे सीधे बुनने एक दो तीन चार पांच छे और साथ साथ फंदे सीधे बुनने के बाद देखे नेश्ट अपने दो फंदे एक साथ बुनने तो सीधी साइट से सलाई डालेंगे और दो का एक कर लेंगे यह दो का एक हो गया धागा अपनी साइट करेंगे जाली डालने के लिए और देखे नेश्ट अपने सीधे बुन लेंग ये क्यारा फंदे सीधे बुने प्लास्ट का फंदा भी सीधा बुनेंगे तो देखिए फ्रंट साइड से हमारी 29 रो कंप्लीट हो गई 29 रो में हमारा पैटन रिपीट हो रहा था फर्स्ट रो की तरह अब बैक साइड से देखिए जो 30 रो आएगी उसको हम सेकिन रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट करेंगे इस तरह हम अपने पैटन को रिपीट करते जाएंगे और बनके देखे हमारा पैटन कुछ इस तरह से आजाएगा ये देखे बहुती सुन्दर बहुती आसान पैटन है आप इसे और प्रोजक्ट में अपलाई कर सकते हैं दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो किरपया लाइक करें सियर करें कमेंट करें और आप हमारे चैनल में नहीं हो तो प्लीज करना नपले थेंगे